UPI id का क्या मतलब होता है ये आज की इस वीडियो में सीख लेते हैं। UPI id जो है वो एक यूनिक आईडी होती है, यानी कि जब भी आप यूपीआई से पेमेंट करते हैं, यूपीआई का मतलब होता है यूनिफाइड पेमेंट्स इंटरफेस, तो उसको आइडेंटिफाई करने के लिए आपकी आईडी होती है। जैसे कि आपकी ईमेल की आईडी होती है, वैसे ही एक UPI id होती है, वो एट यूपीआई हो सकती है या एट यूपीआई ऐप हो सकती है, यानी कि जैसे आपका नाम और एट बैंक नेम। तो इस तरीके से आपकी एक UPI id होती है। जब आप अपने बैंक अकाउंट में UPI id क्रिएट करते हैं तो उस समय ये UPI id आप बनाते हैं, आप खुद से क्रिएट करते हैं। तो आप ऐसी UPI id क्रिएट करिए जो आपको याद रहे, या फिर आप उसका स्क्रीनशॉट लेकर रख सकते हैं और बाद में इसका इस्तेमाल कर सकते हैं जब भी आपको इसकी ज़रूरत हो। तो अलग-अलग जो यूपीआई पेमेंट गेटवेज होते हैं या जो यूपीआई पेमेंट की ऐप होती है, उन पर आप अपनी अलग-अलग UPI id बना सकते हैं और जो आपके अकाउंट से लिंक हो जाएगी और उसके बाद आप अपने अकाउंट से डायरेक्ट पेमेंट कर सकते हैं। इसके बारे में और डिटेल से पढ़ना चाहें तो आपकी स्क्रीन और वीडियो के डिस्क्रिप्शन में दिया गया है, आप पढ़ सकते हैं और उसको और बेहतर तरीके से समझ सकते हैं।
अब आप किसी भी वर्ड का मतलब हिंदी और इंग्लिश में यूट्यूब पर सर्च कर सकते हैं, आपको मेरी वीडियो मिल जाएगी जिसमें आप बिना किसी फालतू बकवास के सीधा उस वर्ड का मतलब समझ पाएंगे। तो ऐसी ही वीडियोस को देखते रहने के लिए चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को प्रेस करें।